नमस्कार, स्वागत है आपका IndiaTV देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं प्राची पाराशर। प्रहार में आज बात करेंगे बिहार में मची सियासी उठापटक की। बिहार में लगातार सियासी उठापटक जारी है, सभी राजनीतिक पार्टियां मोर्चाबंदी में जुटी हैं। जेडीयू से लेकर आरजेडी और कांग्रेस से लेकर बीजेपी तक सियासी हालात पर मंथन में जुटी हैं। इसी बीच बिहार के cm nitish kumar बक्सर पहुंच गए हैं, जबकि डिप्टी सीएम और आरजेडी नेता tejashwi yadav ने बक्सर प्रोग्राम से दूरी बना ली है। वो बक्सर नहीं पहुंचे हैं, जबकि गेस्ट लिस्ट में tejashwi yadav का भी नाम है। आपको यहां जानकारी दे दें कि tejashwi yadav ने इससे पहले कल राजभवन में आयोजित कार्यक्रम से भी दूरी बना ली थी। tejashwi yadav गवर्नर के प्रोग्राम में भी शामिल नहीं हुए थे। उनकी कुर्सी पर जेडीयू के मंत्री अशोक चौधरी बैठे थे और अब tejashwi yadav बक्सर भी नहीं जा रही हैं। तो एक तरफ कल की तस्वीरों ने सुर्खियां बटोरी थी, जिस तरीके से पर्ची फाड़कर अशोक चौधरी tejashwi yadav की कुर्सी पर बैठे थे, कई सवाल खड़े हुए थे और इस पर nitish kumar का ये बयान देना कि जो नहीं आया उनसे ही पूछिएगा ना कि क्यों नहीं आए हैं। और अब जब एक कार्यक्रम बक्सर में हो रहा है, सरकारी कार्यक्रम है, nitish kumar इस कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए पहुंचे हैं, tejashwi yadav को भी इस कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए पहुंचना था, लेकिन tejashwi yadav ने इस कार्यक्रम से भी दूरी बना ली है, जो साफ संकेत दे रहा है कि nitish kumar कुछ बड़ा करने जा रहे हैं, nitish kumar आरजेडी का साथ छोड़ने जा रहे हैं, nitish kumar एक बार फिर से एनडीए में वापसी करने जा रहे हैं, एनडीए के साथ जा रहे हैं, एनडीए से हाथ मिलाने जा रहे हैं। tejashwi yadav, हालांकि आरजेडी की तरफ से ये लगातार कहा जा रहा है ऑल is well, महागठबंधन की सरकार मजबूत है, लेकिन बिटवीन द लाइंस आरजेडी के नेता भी ये जानते हैं कि nitish kumar को अब समझाना, nitish kumar को अब मनाना आ, मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन नजर आ रहा है, क्योंकि nitish kumar अक्सर जब भी ऐसे फैसले लेते हैं तो वो एकाएक ऐसे फैसले लेते हैं और उसके बाद उन्हें समझाने की, उनसे बात करने की जो गुंजाइशें हैं वो लगभग खत्म हो जाती है। चाहे दो साल पहले बीजेपी का दामन छोड़कर आरजेडी के साथ महागठबंधन में शा, शामिल होना, सरकार बनाना। और इस वक्त क्या बोल रहे हैं केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे, आपको सुनवाते हैं।
महादेव। बक्सर की धरती से दूसरा ऐलान कि यहाँ भगवान राम की प्रथम कर्म भूमि में दुनिया की विशालतम मूर्ति श्री राम की और रामायण सेंटर बनने जा रहा है, उसका भी भूमि पूजन जल्दी होगा। अरे हो यह जो ही राम रुचि राखा, जाहे विधि राखे राम ताही विधि रहिए।
जाही विधि राखे राम ताही विधि,
अच्छा अच्छा ये मान के चल मान के ये मान के चला जाए।
जाही विधि रखे राम ताही विधि रहिए।
ये ये मान के चला जाए कि सब कुछ हो गया है।
हो है राम जो ही रुचि राखा, हो है राम जो ही रुचि राखा। अरे तो कर क्या क्या हम ही ने किया है ना, कोई दूसरा किया है?
अश्विनी चौबे जी
अरे हम ही पहली बार लेके आए थे और अंतिम में हम ही लेके आए हैं। ये काम करवाना है।
अश्विनी चौबे जी आप पहली बार यहाँ आए थे और पहली बार आप सी, पहली बार सीएम को लेके आए माना जाए कि सरकार का कलर बदलने वाला है।
निश्चित रूप से भगवान, जो भगवान की कृपा होगी, जो भगवान राम सोचेंगे वही होगा। वो यह राम जो है रुचि राखा, जो ब्रह्मांड का भगवान ब्रह्मेश्वर नाथ, ये विश्व के कल्याण के लिए।
कब तक होगा बाबू सर ये कार्य हो फेर बदल।
क्या चीज?
फेर बदल कब तक होगा?
अरे भाई।
तो nitish kumar एनडीए में शामिल होने जा रहे हैं, ये अंदाजा आप बीजेपी के नेताओं, केंद्रीय मंत्रियों के बयानों से लगा सकते हैं। वो नेता जो अभी तक nitish kumar को पानी पी पी कर कोसा करते थे, वो nitish kumar के लिए अब ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि जो राम ने चाहा है वही होगा। यानी nitish kumar ये फैसला ले चुके हैं कि वो एनडीए के साथ जाएंगे और लगभग फॉर्मूला भी तय हो चुका है। हालांकि nitish kumar अभी बक्सर में हैं और बक्सर रवाना होने से पहले मुख्यमंत्री nitish kumar ने पटना में दमकल की नई गाड़ियों को हरी झंडी दिखाई। इस कार्यक्रम में भी tejashwi yadav नहीं दिखे, जबकि अमूमन सभी कार्यक्रमों में nitish kumar के साथ tejashwi yadav दिखते थे। ये कार्यक्रम तो पटना में ही होना था, पटना के कार्यक्रम में भी tejashwi yadav शामिल नहीं हुए, जिससे आप ये अंदाजा लगा सकते हैं, जिससे आप ये समझ सकते हैं कि आरजेडी और जेडीयू के बीच में अब बहुत बड़ी दरार आ चुकी है और इस दरार का भरा जाना अब नामुमकिन नजर आ रहा है। सीधी सीधी संभावनाएं ये नजर आ रही हैं कि nitish kumar आरजेडी का हाथ छोड़कर अब अपना तीर कमान जो है वो बीजेपी के साथ लेकर जाएंगे। मेरे सहयोगी नीतीश चंद्र हमारे साथ जुड़ गए हैं। नीतीश, कल तेजस्वी का टी पार्टी से दूरी बनाना, पटना के कार्यक्रम में शामिल ना होना, nitish kumar के साथ बक्सर ना जाना, सीधे तौर पर इशारा कर रहा है कि मैसेज क्लियर है आरजेडी को कि अब nitish kumar मानने वाले नहीं है।
जी हाँ, बिल्कुल। अब ये आरजेडी के नेता भी समझ गए हैं, चूंकि एक नहीं दो नहीं बल्कि कई ऐसे संकेत हैं, कई ऐसे इशारे हैं, कई ऐसे तथ्य हैं जो साफ तौर पर बता रहे हैं कि nitish kumar अब उनके पास नहीं है, nitish kumar अब एनडीए में जा रहे हैं। और जाहिर है ये खबर lalu yadav तक भी पहुंच गई है और lalu yadav की तरफ से उनसे संपर्क करने की कोशिश भी की जा रही है। शिवानंद तिवारी ने उनसे बात भी किया, समय भी मांगा, लेकिन समय नहीं मिला। तो ये सारी चीज़ें किसी भी आदमी के लिए समझने के लिए काफ़ी है। और फिर लालू तो माहिर राजनेता हैं, तो अब आरजेडी ये मान चुकी है कि nitish kumar जो है वो अब इंडिया गठबंधन में नहीं रहेंगे। और दूसरी तरफ बीजेपी के नेता भी अब खुलकर कहने लगे हैं, कई नेता पहले कैमरे पर नहीं कह रहे थे, लेकिन अब बीजेपी के नेता भी nitish kumar का स्वागत करते दिख रहे हैं और ये गणित समझा रहे हैं कि आखिर आएंगे तो क्या फ़ायदा होगा। तो ये सारी बातें अब साफ तौर पर बता रही हैं कि आगे क्या होने वाला है और nitish kumar अब जो है एक बार फिर से एनडीए में शामिल होंगे।
बिल्कुल, nitish kumar तो एनडीए में शामिल हो रहे हैं, अब इस खबर से तो इनकार नहीं किया जा सकता है। अब बीजेपी कैसे एनडीए में जेडीयू की वापसी कराने के लिए माहौल बना रही है, किस तरीके से समीकरणों को सेट किया जा रहा है, एक बार नीतीश अपने दर्शकों को वो भी बता देते हैं। बीजेपी के बिहार प्रदेश प्रभारी विनोद तावड़े दिल्ली से पटना पहुंच गए हैं। माना यह जा रहा है कि वो आलाकमान का संदेश लेकर पटना आए हैं, जिसके तहत आज बीजेपी और नीतीश के बीच फाइनल डील होगी। आज पटना में बीजेपी विधायकों और सांसदों की बैठक है। पटना पहुंचने पर विनोद तावड़े ने राहुल गांधी पर निशाना साधा। उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा को लेकर कहा कि राहुल गांधी ये यात्रा इंडिया अलायंस तोड़ो यात्रा बन गई है। राहुल गांधी जहां-जहां जा रहे हैं वहां-वहां अलायंस टूट रहा है।
आज भारतीय जनता पार्टी बिहार के प्रदेश कार्य समिति, सभी सांसद और सभी विधायकों की बैठक है। उसमें लोकसभा प्रवास, लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए जो चीज़ें राष्ट्रीय स्तर पर पार्टी ने तय की है वो बिहार में कैसे होगी, क्या होगी, सांसदों के अपने क्षेत्र में उन्होंने क्या करना है, विधायकों का लोकसभा में कैसे योगदान रहेगा, इन सब बातों को लेकर आज चर्चा होगी।
मौजूदा बिहार की जो राजनीतिक हालात है उस पर क्या आप लोग की नजर है?
मौजूदा स्थिति पर यह कह सकता हूं कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा ये इंडिया अलायंस तोड़ो यात्रा हो रही है क्या? बंगाल में ममता दीदी को तोड़ा, यहाँ पर उनके प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह का स्टेटमेंट पड़ा कि हम इनको डीसीएम करेंगे, उनको मतलब वो नीतीश को तोड़ रहे हैं क्या? ये पता नहीं चला कि राहुल गांधी जी की भारत जोड़ो है या इंडिया अलायंस तोड़ो यात्रा है। धन्यवाद।
देखिए, सबसे ज्यादा मुश्किल कांग्रेस को ही है। जिस इंडिया अलायंस के दम पर कांग्रेस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुनौती देने की बात कर रही थी, उसी इंडिया अलायंस से एक एक करके जो मुख्य चेहरे हैं वो कांग्रेस का हाथ छोड़ रहे हैं और इसी पर बीजेपी तंज भी कस रही है। हालांकि इस बीच nitish kumar की नाराजगी पर जेडीयू की तरफ से भी बड़ा बयान सामने आया है। जेडीयू के एमएलसी खालिद अनवर ने कहा है कि कांग्रेस के रवैये से nitish kumar परेशान थे। लालू के कहने पर खड़गे का नाम पीएम पद के लिए उछाला। लालू ने ममता से खड़गे का नाम लेने के लिए कहा था।
हमारे साथ हैं जेडीयू एमएलसी खालिद अनवर। खालिद जी, अब मैं आपसे ये तो नहीं पूछूंगा कि क्या nitish kumar छोड़ रहे हैं, अब सिर्फ औपचारिकताएं बची हैं। अब आप ये बताइए कि हर कोई ये जानना चाह रहा है कि nitish kumar ने आखिर महागठबंधन छोड़ा तो क्यों छोड़ा, किसकी वजह से छोड़ा? क्या कांग्रेस की वजह से छोड़ा या आरजेडी की वजह से छोड़ा?
देखिए, ये कहना बहुत जल्दबाजी होगी कि nitish kumar ने छोड़ दिया, अभी ये प्री मेच्योर मेरे ख्याल से बात है। लेकिन इतना ज़रूर है कि कांग्रेस पार्टी ने हर कदम पे या तो रफ्तार उनकी सही नहीं थी या डिच करने की कोशिश की, और जिस विपक्षी एकता को लेकर के nitish kumar बढ़े थे आगे और तमाम पॉलिटिकल पार्टियों को, 28 पॉलिटिकल पार्टियों को जमा किया था, उस विपक्षी एकता में कांग्रेस पार्टी ने nitish kumar जी को ही और जनता दल यूनाइटेड को आइसोलेट करने की कोशिश की। और ऐसा लग रहा था कि जैसे कांग्रेस पार्टी बिल्कुल सीरियस नहीं है, उसके कुछ नेता, नेता बिल्कुल सीरियस नहीं है, नॉन सीरियस काम कर रहे हैं। और कई मीटिंगों में ऐसा महसूस किया गया, हमारी पार्टी के लोगों ने महसूस किया कि कांग्रेस पार्टी ने और पार्टियों को अपनी पार्टी का हिस्सा बना लिया, एक सेल समझ रही है, वो पार्टी यानी इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल पार्टी नहीं समझ रही है। तो ऐसे में विपक्षी एकता हम लोगों ने किस लिए किया था? देश के 130 करोड़ लोगों के लिए किया था और हम लोग ये चाहते थे कि एक अच्छी, अच्छा विपक्ष बने और एक अच्छी सरकार दे। लेकिन आपकी नीयत में अगर खोट है, अगर आप ये समझते हैं कि नहीं जो कुछ है कांग्रेस है, बाकी रीजनल पार्टियों की कोई हैसियत नहीं है, तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा रिलीवेंस नहीं रह जाता इस विपक्षी एकता का।
और ममता बनर्जी ने भी जिस तरह से इंडिया बैठक के ठीक पहले प्रधानमंत्री पद के नाम के तौर पर खड़गे की बात कह दी, और फिर संयोजक की बात करें तो संयोजक का पद जो है वो तब ऑफर किया गया जब बहुत देर हो चुकी थी। तो क्या ये सारे बिंदु भी हैं जो एक आधार है बाहर आने का?
देखिए, ममता दीदी बहुत वरिष्ठ नेता हैं और nitish kumar जी पहले आदमी हैं जिन्होंने जाकर के विपक्षी एकता के लिए उनसे मुलाकात की, बात की, उसमें tejashwi yadav भी शामिल थे। इसके बावजूद ममता दीदी ने एक नाम पेश किया, क्यों किया, किसने कराया और कौन चाहता था कि बिहार का कोई लीडर इस लेवल का ना हो जो देश के ऊपर जिसका नाम हो और देश के लेवल पे, नेशनल लेवल पे उसका चेहरा उभरे, कौन लोग थे? ये तो यानी सोच का विषय है और इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है।
कौन लोग थे बता ही दीजिए, क्या बिहार से जुड़ी पार्टी के लोग थे?
देखिए, मेरे लिए अभी कुछ कहना मुनासिब नहीं है, चूँकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो लीडरशिप ही कहे तो ज़्यादा अच्छा लगता है और हम लोगों की कुछ यानी दायरा है, उसी दायरे में रहना चाहिए अपने। लेकिन मैं ये ज़रूर समझ रहा हूँ कि nitish kumar को जो इज्जत मिलनी चाहिए थी और जो मेहनत की थी उन्होंने, जो उनसे उनके विज़न पे जिस तरह आगे बढ़ना चाहिए था, उसमें कहीं ना कहीं बाधाएं डाली गई और कुछ लोग थे जो बाधा डाल रहे थे।
तो ये बड़ी वजह है जिसके बाद ये फैसला जेडीयू की तरफ से लिया जा रहा है। नाराजगी थी इंडिया गठबंधन से और इसीलिए जेडीयू अब एनडीए के साथ मिल सकता है। हालाँकि एनडीए के सामने भी मुश्किलें हैं, अपने अलाई पार्टनर्स के साथ जेडीयू को लेकर आना है। दिल्ली में अमित शाह से मिलने के लिए चिराग पासवान पहुँच गए हैं। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा भी शाह के घर पर पहुंचे हैं। तो अब चिराग पासवान का रुख क्या होगा, क्योंकि चिराग पासवान nitish kumar को लेकर अपनी नाराजगी, चिराग पासवान nitish kumar को लेकर अपने स्टैंड को गाहे बगाहे क्लियर करते हैं। अब चिराग पासवान वो मुश्किल कड़ी हो सकते हैं बीजेपी के लिए, जिन्हें मनाना बहुत जरूरी है बिहार के चुनावों के लिहाज से भी और नीतीश को साथ लाने के लिहाज से भी। इसलिए बैठकों का दौर दिल्ली में भी जारी है, वहीं बिहार में तो हलचल लगातार बढ़ती जा रही है। अब जेडीयू ने बिहार के सियासी हालात पर अपना रुख तय कर लिया है। जेडीयू प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा कि आरजेडी को कंफ्यूजन है, जिसका नतीजा नाव डूबनी तय है।
हमारे साथ हैं जेडीयू प्रवक्ता नीरज कुमार। नीरज जी, अब कोई भ्रम तो दिख नहीं रहा, कोई संशय की स्थिति तो है नहीं, सारी तस्वीर स्पष्ट है, लेकिन आरजेडी वाले कह रहे हैं कि संशय है, कंफ्यूजन है।
अब जो संशय में रहते हैं, जो कंफ्यूज हैं, उनकी नाव डूबती है। हम कोई कंफ्यूजन में नहीं हैं और हमारा नजरिया साफ है, तो हम तो राज्य की सेवा करते रहेंगे। अब जो कंफ्यूजन में है वो जाने।
नहीं, उन्होंने शाम तक का समय दिया था, अल्टीमेटम दिया था कि आप स्थिति स्पष्ट करें, आप लोगों ने कुछ कहा नहीं।
तो हम तो साफ साफ कह दिए कि हमारे मन में कोई कंफ्यूजन नहीं है। और सूर्य, सूर्यास्त भी हो गया, सूर्योदय भी हो गया, तो कहाँ है फैसला, जरा बताएं।
नहीं, वो तो ये जानना चाह रहे हैं ना कि आप वाकई क्या जो खबरें चल रही हैं वो सही हैं, क्या nitish kumar जा रहे हैं बीजेपी के साथ?
नहीं, ये सवाल उनके मन के अंदर पैदा क्यों हुआ? कैबिनेट में साथ में बैठते हैं, इसका मतलब मन के अंदर कोई अपराध बोध है आपका, और अपराध बोध की व्याख्या आप नहीं कर रहे हैं। आपको लग, लग रहा है कि हमसे कुछ ऐसा काम हुआ जिसके चलते हम परेशानी में हैं, आखिर सार्वजनिक क्यों नहीं कर रहे हैं?
तो एक तरफ ये तस्वीरें तो चल ही रही हैं, एक भ्रम की स्थिति जो बनी हुई है उसका आधार उनके पास शायद ये है कि जो लगातार इस तरह के संकेत मिल रहे हैं उससे उनको लग रहा है कि कहीं आप छोड़कर जा रहे हैं।
अब देखिए, सिग्नल पर वो काम करते हैं, यहाँ सिग्नल फ्री हम हैं, तो दोनों में अंतर है ना। अब वो नए दौर में नई टेक्नोलॉजी है, सिग्नल के बगैर काम चल रहा है। अब कोई सिग्नल पर काम कर रहा है कि उनको एहसास हो रहा है, तो एहसास हो रहा है तो जाने, इसका मतलब कि कुछ न कुछ कारण है, जिस कारण की अंदरूनी जानकारी उनको है, इसीलिए वो कहते हैं कंफ्यूजन है। तो जब कंफ्यूजन है तो नाव डूबेगा।
तो ये कंफ्यूजन का फिलहाल जो सोल्यूशन है वो यही नजर आ रहा है कि आरजेडी को झटका लगने जा रहा है, महागठबंधन को झटका लगने जा रहा है। इस बीच बिहार की सियासी हलचल पर एक और बड़ी खबर आ रही है। सम्राट चौधरी जीतन राम मांझी से मिलने पहुंचे हैं। बिहार बीजेपी के अध्यक्ष हैं सम्राट चौधरी, जो फिलहाल जीतन राम मांझी से मुलाकात करने के लिए पहुंचे हैं। कल खबरें ये भी आई थी कि जीतन राम मांझी उनकी पार्टी से संपर्क साधा गया है आरजेडी की तरफ से, ऐसे में जीतन राम मांझी के साथ सम्राट चौधरी की ये जो मुलाकात है, इसे आप महत्वपूर्ण मुलाकात समझ सकते हैं, क्योंकि अगर बीजेपी को जेडीयू के साथ मिलकर सरकार बनानी है तो ऐसे में जरूरी ये है कि फिलहाल मौजूदा सरकार में जो शामिल अलाई पार्टनर है उन्हें अपने साथ बनाकर रखना है, उन्हें टूटने नहीं देना है और ये कोशिशें फिलहाल बीजेपी की तरफ से शुरू कर दी गई हैं। हालांकि जीतन राम मांझी की पार्टी हम के प्रदेश अध्यक्ष अनिल कुमार का बड़ा बयान सामने आया। उनका कहना है कि nitish kumar एनडीए में शामिल हो रहे हैं, ये अफवाह नहीं है। अगले कुछ घंटे में तस्वीर क्लियर हो जाएगी। साथ ही उन्होंने कहा कि हम एनडीए को छोड़कर कहीं नहीं जा रहे हैं।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए एचएम यानी कि हम पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं अनिल कुमार जी और विधायक भी हैं वो मौजूद हैं। अभी आप पहुंचे हुए हैं जीतन राम जी से मिलने के लिए, क्या लग रहा है एनडीए में कब शामिल हो रहे हैं, कब सारी तस्वीर साफ हो जाएगी बिहार की राजनीति की?
देखिए, सारी तस्वीर तो मोटा मोटी साफ हो ही गई है और उसको सिर्फ मूर्त रूप देना है तो हम समझते हैं कि दो दिन में हो जाएगा। अब तो कहीं कोई दिक्कत नहीं लगता है इस तरह का। और हम लोग तो पूरे भारतीय जनता पार्टी के साथ हम लोगों का गठबंधन हुआ है। हम लोग एनडीए का घटक दल के एक सदस्य हैं और माननीय नेता हमारे जीतन राम मांझी जी हैं, जिन्होंने देश के लोकप्रिय प्रधानमंत्री जी या लोकप्रिय गृह मंत्री जी को समर्थन देने का उन्हीं के साथ गठबंधन हुआ है। और देश में अभी जो हवा है और जो काम किए हैं माननीय नरेंद्र, नरेंद्र भाई मोदी जी ने, एक मिसाल कायम किया है। अयोध्या मंदिर में वो रामलला के मंदिर स्थापित करके, कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न दे करके, चौरासी पचासी लाख गरीबों के बीच, करोड़ गरीबों के बीच फ्री अनाज दे करके, तो बड़ा किसानों को छह हजार रुपया सालाना दे करके, तो इतना ऐतिहासिक ऐतिहासिक काम हुआ है। और एनडीए के साथ तो माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी करीब करीब आ ही गए हैं, सब हो ही गया है। औपचारिकता पूरा होगा और हम लोग सब साथ हैं, विकास किए हैं बहुत, उन्होंने विकास किया।
क्या लग रहा है औपचारिकता कब तक पूरी हो जाएगी, क्योंकि अभी भी आरजेडी की तरफ से तो यही बात कही जा रही है कि ये सब अफवाहें हैं, ऐसा कुछ नहीं है, उनकी सरकार ठीक चल रही है, तेजस्वी और nitish kumar की सरकार। अंदर खाने की खबर क्या है?
तो नहीं लगता है कि अफवाह है, अब तो लगता है कि मामला सब सतह पर आ गया, जो होगा सो एक दो दिन में हो ही जाना चाहिए।